जो question pending क्योंकि extra classes जो है वो doubt के लिए रख रहे हैं हम स्रिप आज एक questions मुझे याद आया बीच में मैंने छोड़ा हुआ था वो कर लेते हैं ये हो गया था ना साइद ये नहीं हुआ था क्यों नहीं हुआ ये रिवेलिवेशन ये नहीं है डिस्पोजर लेज़ बशाइब यह नहीं हुआ यह नहीं हुआ यह मुझे ही कराना है चलो पहले यह कर लेते हैं यह कुशन इंपॉर्टेंट है एक्जाम में पूछा जा सकता है यह गयाम पर decorat कहुंदैंट है यह से था ज्ली एर आलड़टेंट है बशान पॉर्टेंट गरिपन कोुशन है अउले में यह वाamos पहला है यह से हारा झालाओ यह यहारा है यह हमारा मसीनरी अगांट यह हमारा मसीनरी अगांट पर्टिकुलर अमांट डेट पर्टिकुलर अमांट ठीक है चले स्टार्ट करते हैं कुश्चन भी पढ़ते जाते हैं और करते जाएंगे रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर के नाम से है रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर के नाम से है देखिए हुआ क्या कहता है अग कंपनी प्रवाइड डेप्रीशेशन प्लांट एंद मसिंटी परसेंट ऑन रिडूशिंग मैथर्ड यानि हमारे पास रेट जो है वह है डेट इस डबलू डीवी और 20% के हिसाम से हमारे रेट लगना है ठीक है आगे देखे तो क्या कहता है और 1st April 2019 एक अपरिल 2019 को दा बैलेंस ऑफ प्लांट एंद मसिंटरी अकाउंट वस तो एक अपरिल एक चार 2019 तो पहली बात यहां पर वर्ड इस्तमाल किया गया है बैलेंस तो नहीं नहीं है यह पुरानी है देट इस बैलेंस की बात करें तो हमारे पास पांच लाग रुपे का है पांच लाग रुपे का हमारे पास एसेट्स है आगे कहता है इट वस डिस्कवर्ड नाइंटीन ट्विंटी यानि हमें कुछ एकत्यस तीन दो हजार बीस और एक चार दो हजार उन्निस इन दोनों के टाइम के बीच में यानि उन्निस बीस में हमें कुछ मिला दिस्कवर्ड का मतलब पाया और क्या मिला होगा मिस्टेक्स उसी को हम ठीक करेंगे दिस कहता है कि 25,000 रुपए का रिपेर करवाया था 30 जून 17 में मतलब कुछ साल पहले यह बैलेंस तो आपको 19 का है लेकि 19 की बात नहीं बता रहा कुछ साल पहले 17 में रिपेर करवाया था had been capitalized तो सर रिपेर जो होता है ना वो कभी capitalized नहीं होता यह तो नॉर्मल खर्चा है profit and loss में जाना चाहिए तो जो यह पार्ट आपने रिपेर कराया होगा कुछ साल पहले तो इसका मतलब अगर उसको अपने capitalized करा हुआ है तो मसीनरी में जुड़ा हुआ होगा तो हमें यहां से हटाना है तो हम directly यहां से 25,000 नहीं घटा सकते क्योंकि इस 25,000 की value कब की है 30 जून की और यह वाली value कब है 19 की तो first of all पहले हमें इसको 19 तक लेके आना होगा ठीक है तो अगर मैं इसको 19 तक लेके आऊं किसको कब था यह 30 जून 2019 30 6 2019 नहीं 17 17 में कितने का value था तो अगर मैं इसके value को minus plus करूं तो सबसे पहले depth हमने लगाया होगा इसके उपर 20% के हिसाब से तो नाइन मंत का लगेगा इस पर टैप तो पच्छिस हजार पे 20% बारा इंटु में त्री डिवाइड़ेड़ वाइट नाइट यह आ गया 3750 यह depreciation लग गया होगा यह किस डेट पे आ गया एक चार दो हजार अठारा अब एक साल का और डैप लग गया होगा एक अतिस तीन दो हजार उन्निस तो फिर से 20% लगा होगा यानि ब्यालिस सो पचास और अगर हम आगे देखें ब्यालिस सो पचास माइनस कर दें तो सर इसकी वैल्यू आज की डेट पे आज की डेट का मतलब एक चार 2019 वाले डेट पे इसकी वैल्यू कितनी रह गई है इस 17,000 को इसमें जो जोड़ा हुआ है वो अननेसेसरी जोड़ा हुआ है तो लेस कर देते हैं यहां से लेस कर देते हैं कितना 17,000 ठीक है इसमें से लेस हो जाएगा ऑल्दो मैं सबसे पहले तो जो यहाँ पे लिखोंगा टू बैलेंस हम बाद में लिख लेंगा अकाउंटिंग की पॉस्टिंग बाद में देखेंगा पहले यहाँ दक समझ में है अब दूसरा क्या कहता है सर एक पचास अजार रुपय का एक जो था ना दूसरा क्या कहता है सर एक पचास अजार कॉस्ट का मसीन परचेस किया था अक्टूबर 16 में अब सर ओडिनरी गुड्स हमने खरीदा मसीन लेकिन हमने उसको नॉर्मल खर्चा मान लिया तो इसके अंदर जुड़ा हुआ होगा या नहीं होगा नहीं होगा जुड़ा हुआ नॉर्मल खर्चा क्योंकि क्या कहता है कि 50,000 का मसीन खरीदा और उसको ordinary goods मान लिया तो हमने तो trading में दिखा दिया होगा इसको जब trading में दिखा दिया होगा तो balance sheet के assets में कैसे जुड़ सकता है जबकि ये जुड़ना चाहिए तो ये वाला तो नहीं जुड़ना चाहिए तो minus कर दिया और जो part जुड़ना चाहिए उसको वापस से add करेंगे लेकिन कितना add करेंगे सर ये value दे रहा है 2016 तो सबसे पहले हमें इसको 19 तक convert और ये था मसेंडरी तो पहले 6 महने का debt लगेगा तो 6 महने का depreciation 5000 that is 45000 ये आ गया 1417 फिर से depreciation लगेगा अब पूरे साल का 9000 अब ये आ गया 1418 फिर depreciation लगके 36000 बचा अब 72 ठीक है अब आ गया 1419 है ना अब इस पे से debt minus कर दो 36000 28800 यानि सर देखा जाए तो add कर देना चाहिए हमें 28800 समझ मैं आई बात आप यहां तक कोई दिगत इसको मैंने minus कर रहा है और इसको add किया है कह रहे है बच्चे सर स्क्रीन ब्लर है एक मिट चेक कर लेते हैं ब्लर नहीं एक बार आप refresh करिए clear हो जाएगा internet का issue होगा आपके side से यहां मैंने देख लिए ठीक है ठीक है चलिए सर आगे क्या कहता है question यहां तक clear होगे आपको आगे कहता है question management want to correct this mistake तो यो मैंने यह minus plus कर रहा है न तो यह correct कर रहा है mistake को ठीक है तो यह चाहता है prepare year ending 31 मार्च 2020 सिर्फ एक साल का ही बनाना है ज्यादा नहीं बनाना अब plant cost 40,000 30 September 18 अब एक बात और कह रहा है एक और plant था जो की 40,000 रुपे को costed मतलब खरीदा गया था 30,000 अब खरीदा गया था 30,000 इस क्रैप्ड स्क्रैप्ड का मतलब होता है सर इसको 0 रुपे में बेच दिया मतलब खतम हो गया ये and replace the modern plan 31 December यानि 31 December को ये 0 हो चुका है यानि यहाँ पे entry आजाती है एक और plant की जो कहा होगा सर अगर बात कर रहा है 18 में तो इसी के अंदर जुड़ा होगा वो भी plant है कि नहीं इसी के अंदर एडिट ही होगा plant क्योंकि ये balance है और वो plant खरीदा था कब 2018 में तो इसी के अंदर एडिट होगा तो वो भी 0 हो गया तो हमें इस plant में से 2 टुकड़े करने पड़ जाएंगे फिर से यानि हमारे पास जो 5 लाग का है एक तो ये वाला पॉर्षन तो आई गया इसमें से हमें वो पॉर्षन भी हटा देना होगा जो की पॉर्षन बिकरा है सिंपल सी बात है ताकि हम actual depreciation लगा पाएं तो यानि ये 40,000 लेकिन हम directly 40,000 सर माइनस नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते सर 40,000 40,000, 2018 की और ये सारी value हम लेके चल रहे है 2019 का लेके चल रहे है और हमने एक नई machinery खरीद लिया 31 December 2019 में कितने का 60,000 का तो now सबसे पहले हम 40,000 वाले पार्ट को हम देखते हैं कि क्या हो सकता है एक next page पे देख लेते हैं 40,000 वाले पार्ट को तो एक और हमारा पार्ट था that is 40,000 का डेटेड जो है वो किस डेट पे खरीदा गया था सरी है 30 September 2018 यानि सर तीस नो 2018 में खरीदा गया था कितने का 40,000 का खरीदा गया जो इस पर डेप्रिशेशन लगा होगा हमारा 6 मन्त का 6 मन्त का लग गया होगा है किकशन तो दो हजार लगा होगा तो बचा होगा 38 हाथ 20 percent, अच्छा 4000 लगा होगा 4000 लगा होगा तो बचा कितने का 36,000 ये डेट आ गया 142019 नां कुष्चन में क्या कहना है अगर हम कुष्चन को देखें तो कुष्चन क्या कहता है question में कहता है कि यह जो 60,000 रुपय का है वो 31 December को replace किया गया यानि अगर इसको scrap करने की बात करोगे तो 31 December तब तो इस्तमाल किया इसने यानि 31, 12, 2019 तक इस्तमाल किया तो और कितने महिने का लग जाएगा 9 मंद का अगर 9 महिने का मैं 36,000 पर depreciation निकालू 20% 12 into minimum 54,000 रुपय कितने आगे चववववन सो तो फाइनली अगर इस plant की बात करें तो 54,000 और 36,000 तो 30,600 रुपय का बचा है लेकिन हम बेच नहीं पाए यह पूरा का पूरा अगर मैं sale की बात करूं तो sale कितने का हुआ जीरो का और हमारा पूरा का पूरा यह लॉस हो गया 30,600 तो हमें depreciation के purpose से और actual calculation के purpose से यहां पे एक अप्रेल 2019 यानि 36,000 का part है जो कि 36,000 का part हमें यहां से minus कर देना चाहिए less जो part हमारा sold हो गया है ना that is कितने का 36,000 अब जो हमारे पास plant बचा है ना पुरानी machinery को add less करके उस पे हमें current year का depreciation charge करना नहीं वो तो loss था हमारा एक अप्रेल तक की desert देखो 30,000 जो 600 था एक अप्रेल का नहीं है वो 12, 31, 12 का है हम किस time के value को compare कर रहे है तो इसलिए मैंने वहां पर लिख दिया है तो अब जो मेरे पास बचेगा यह पांच लाग प्लस 17,000 स्वरी माइनस 17,000 प्लस 28,800 और माइनस 36,000 यह बचा 4,75,800 और इस पे अब हमारा current year का depth लग जाएगा that is depreciation 20 परसेंट यह आगया 95,160 यह current year का depreciation आगया मैं इसको separate कर देखा है नीचे अलग है यह लग है चलिए ठीक है current year का और इसके उपर depth माइनस कर दो के तो 380,640 माइनस करके कोई फायदा नहीं है यह देख यानि हमने इस पे लगा लिया अभी भी एक machinery है हमारे पास जो की नई वाली खरीदी है तो नई वाली जो खरीदी है उसका depreciation यहीं साथ के साथ लगा देते हैं क्योंकि ज़्यादा है नहीं मैं देख पा रहा हूं इस यह था आपका M अब एक आपने खरीद लिया M2 सपोस कर लो कितने का खरीदा आपने साथ हजार का इस पर आपने खरीदा का 31 बारा को इस पर depreciation लगेगा 31 तीन दो हजार बीस में और depreciation तीन महीने का लगेगा तो तीन महीने का आएगा एक हजार यह बच गया स्वरी तीन हजार यह बच गया हमारा 57 ठीक है पहले आप एक बार वर्किंग नोट देख लेजिए फिर हमारा सिर्फ पोस्टिंग का काम रह जाएगा इस बताइए यहां तक कोई डाउट है स्पेंड नहीं मसींडरी खरीदा है कहता है कि रिप्लेस विद्धा मॉडर्ण प्लैन रिप्लेस का मतलब एक खरीदा गया है चलिए अब पोस्टिंग देखिए बैलेंस बीडी क्योंकि हम इसको रेक्टिफाई कर सकते हैं लेकिन बैलेंस आपने यहां लिखना पड़ेगा पता है कितने पांच ठीक है एक ही साल का बनाना है और यह हमारा एक जार उननेस फिर से आपने 31 बारा को टू बैंक से खरीड लिया 절대 साथ हजार अब रेक्विटीफिकैशन की वजह से हमारे एशिट में बढ़ गया या घट गया अगर मैं रेक्टीफिकैशन की बात करूं तो रेक्टीफिकैशन यह है वस नीचे वाला पार्ट तो हमने एक साल का डैप निकालने के लिए जैसे दो पार्ट कर देते तो एक इधर एक इधर और यह रेक्टिफिकेशन है, रेक्टिफिकेशन मी، अगर एक्ट्सवल देखें, तो भीया सत्रह हजार रुपे तो मिषीठी ओता ग्त आड़ा है, तो जो भी एजो हुआ है, उसको हम थरू पिएंडल से दिखा देगा, म्ठविट vam लॉस्ट निकालन थे एडिशन कितने का 11,800 और ये काम कब करा है सर आपने साल के end में that is 31,320 में ठीक है अब depreciation लगाएंगे सबसे पहले हम लगा लेते हैं जिस टाइम बेचा गया है एक तो बीच में बिग गया that is 31,12 को बिग गया तो उसके उपर depreciation जो की एक पार्ट भी का था तो उस पार्ट का depreciation कितना बसता है current year का that is ये वाला जो balance है ये current year के अंदर count हो जाएगा हमारा ठीक है न तो current year के अंदर कितने आगे 50 पर सर 31,12 को ही इसको बेचने पर हमें loss हो गया तो इधर दिखा देंगे profit and loss सर कितने का loss हो गया था आप देखेंगे 30,600 का total loss है ये आगया हमारा 30,600 और सर 31,3,20 में आपने depreciation लगाना है किस पे पुराने वाले पे old वाले का हिसाब किताब तो उस पे depreciation जो लगा है 95,160 और 31,3,20 में ही आपको जो नई machinery खरी दी है अपने टू जिसे नाम देते हैं new machinery जो खरीदी है उस पे भी लगेगा कितने लग गए 3000 बस final हमारा ये complete हो गया है सरफ एक साल का बनाना था देखो question में accounting में इतनी महनत नहीं है जो सारा का सारा main काम था किस में था हमारा इसके working note में हाना तो अगर accounting देखे तो पांच लाट 571 571 और इधर आजाएगा by balance cd ये भी कब आजाएगा इसको ठीक है माइनस फिफ्टी फॉर हंड्रेड तीस छेस लोग 95 वन सिक्स्टी है ना 3000 ये आगया फ्री फॉर थर्टी सेवन 640 चेक कर ये ठीक है तो एक साल का data तयार हो गया question number 14 था जो कि मेरा मानना है ये एक अच्छा question है इसके अंदर laser में ज्यादा timing नहीं लग रहा लेकिन हाँ इसके working note में अगर आपने जरा से भी mistake करी तो आपका गलत हो सकता है अगर आप इसमें इस वाले point में किसी को दिक्कत आ रहे तो मैं इसका alternative बता देता हूं आप क्या करोगे सर पांच लाक और इस पांच लाक में से आप सबसे पहले माइनस कर दोगे क्या 17,000 और फिर प्लस कर दोगे क्या आपका 28,800 तो नाव आपके पास जो value निकल के आए ना वो value निकल के आगे आपके पास 5,11,800 ठीक है अब इसके दो हिस्से कर दोगे एक पार्ट बेच रहे हो और एक पार्ट नहीं बेच रहे हो तो जो पार्ट आप बेच रहे हो देट इस कितने का 36 का है नहीं कॉस्ट नहीं करना value तो बाकी जो बच गया वो बच गया 4,75,800 अब इसके according भी कर सकते हैं अगर आपको यह वाल कि अग्यवरे लागेगा है चलिए नूट करेंगे